Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Tazkeer. Guys, इस स्पेसिफिक सीरीज में हम लोग बात कर रहे हैं about Google My Business and local search optimization. So guys, अभी हम लोगों को क्या करना है, सबसे पहले हमें google my business के ऊपर एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है। तो मान के चलते हैं कि अगर हम किसी स्पेसिफिक क्लाइंट के लिए अकाउंट क्रिएशन कर रहे हैं यहाँ पर google my business के ऊपर, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, क्लाइंट की आईडी आपको चाहिए होगी, गूगल आईडी आपको चाहिए होगी, तभी आप google my business के ऊपर अकाउंट क्रिएट कर पाएंगे। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि google my business जो है वो एब्सोल्युटली फ्री है, ठीक है। और एक और थर्ड बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि google my business के ऊपर या तो आप बिल्कुल स्क्रैच से, रॉ बिल्कुल बेसिक से जब पहली बार आप अकाउंट क्रिएट करते हैं तो वो भी आपके पास ऑप्शन होता है, या अगर बिजनेस ऑलरेडी वहां पर लिस्टेड है तो उसको सर्च करके आप फर्दर आगे मूव कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम लोग इस स्पेसिफिक वीडियो में ये मान के चलते हैं कि अभी हमारे क्लाइंट का किसी भी तरीके से google my business के ऊपर कोई भी प्रेजेंस नहीं है और हम बिल्कुल स्क्रैच से, बिल्कुल जीरो से किस तरीके से हम जो हैं google my business के ऊपर अकाउंट बनाएंगे हम लोग देखने वाले। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे इसमें जो हमारा क्लाइंट के बिजनेस का नेम होता है, उसका जो एड्रेस होता है, उसका जो कॉन्टैक्ट नंबर होता है, उसकी जो बिजनेस कैटेगरी होती है, उसके बिजनेस की जो इन्फॉर्मेशन होती है, आप लोग गाइस कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को वो आप ऑलरेडी कलेक्ट कर लें और उनको क्या करें, उनको ऑलरेडी कलेक्ट करने के बाद आप उसको अपने वर्ड फाइल में या कहीं पर भी सेव करके रख लें, ताकि वहीं से आप बाद में यहाँ पर जो डेटा आपको लानी है google my business में, जो आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पर रखनी है वो आप आसानी से रख सकें, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर google my business की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर हूँ और यहाँ पर आप थोड़ा सा यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन दी है वो आप पढ़ सकते हैं, जैसे get customers with a great business profile, नीचे give customers more way to reach you, find out how many people are connecting with you. तो इन्होंने अपने फीचर्स वगैरह और ये सारी चीज़ें जो इनका प्रोडक्ट है google my business उसके बारे में गूगल ने यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दी है। business profile वेबसाइट भी आप यहाँ पर बना सकते हैं, एक बहुत ही छोटी सी वेबसाइट आप यहाँ पर बना सकते हैं, तो उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर साइन इन है और मैनेज नाउ है, तो अगर आप पहली बार जो है google my business के ऊपर अकाउंट बनाने जा रहे हैं आपको क्लिक करना है मैनेज नाउ, और आपको इसके बाद ध्यान रखना है कि आप उसी आईडी से लॉगिन है जिस आईडी के पॉइंट ऑफ व्यू से आप जो है google my business बनाना चाहते हैं, जिस आईडी के ऊपर आप google my business बनाना चाहते हैं। तो अगर ये आपकी आईडी है और आप क्लाइंट के लिए बनाने चाह रहे हैं तो ये काम नहीं करेगा, तो आपको ध्यान रखना है कि आपके पास क्लाइंट की आईडी यहाँ पर हो, राइट। तो जिस भी जिस भी पर्सन के लिए आप बना रहे हैं उसकी ही आईडी हो यहाँ पर, वो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। Find and manage your business, तो यहाँ पर वो पहला ऑप्शन है जो मैंने आपको बताया कि बिजनेस अगर ऑलरेडी प्रेजेंट है तो आप उसे यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। जैसे हमारा business WsCube Tech already present है, तो अगर हम यहाँ WsCube Tech type करते हैं तो देख सकते हो आप यहाँ पर आपको दिख रहा है कि WsCube Tech is already present, right. तो मैं इसको स्किप कर देता हूँ एक बार के लिए, क्योंकि हमें क्या करना है, हम उस सिचुएशन को ले रहे हैं जहां पर हमें मान के चल रहे हैं कि हमारा बिजनेस ऑलरेडी प्रेजेंट नहीं है। So we will click on add your business to Google. अब यहाँ पे हमें अपना बिजनेस नेम रखना है, तो लेट्स सी हम कुछ यहाँ पर कीवर्ड स्पेसिफिक एक बिजनेस नेम यहाँ पर मैं रखता हूँ, जैसे Digital Marketing training.
Okay, training and services in Jodhpur, right, in Jodhpur, ठीक है। तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये हो गया हमारा बिजनेस नेम, राइट। कुछ भी बिजनेस नेम, जो भी अगर आपके क्लाइंट का कुछ भी बिजनेस नेम है, जैसे X Y Z private limited, तो वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैं इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग इसको मान के चल रहे हैं जो हम लोगों ने अभी कंसिडर किया है, डिजिटल मार्केटिंग ट्रेनिंग और सर्विसेज इन जोधपुर। इसके बाद हमें करना है यहाँ पर नेक्स्ट। तो अभी हमारा बिजनेस नेम यहाँ पर एंटर हो गया। अब बिजनेस कैटेगरी, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब हम गूगल my business के optimization की बात करेंगे तब भी मैं इस पॉइंट को आपके सामने रखूंगा कि यहाँ पर जो बिजनेस कैटेगरी है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको बिजनेस कैटेगरी यहाँ पर बहुत ही ध्यान से सेलेक्ट करनी है, ठीक है। बाद में ये एक्चुअली हमारी प्राइमरी बिजनेस कैटेगरी होती है, इसके बाद जो बाकी सेकेंडरी बिजनेस कैटेगरी है वो आप अंदर जाके प्रोफाइल में भी चेंजेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो बिजनेस कैटेगरी है, तो लेट्स से हम अपनी business category let's put digital marketing, यहाँ पर है क्या? नहीं, डिजिटल मार्केटिंग नहीं, बट अगर हम ऑनलाइन मार्केटिंग यहाँ पर डालते हैं, लेट्स पुट ऑनलाइन मार्केटिंग, नहीं ऑनलाइन मार्केटिंग भी यहाँ पर नहीं है, हम यहाँ पर मार्केटिंग एजेंसी सेलेक्ट कर लेते हैं, राइट। मार्केटिंग एजेंसी भी है, एडवर्टाइजिंग एजेंसी भी है, तो जो कैटेगरी सबसे क्लोजेस्ट हो उसको आपको सेलेक्ट करना है। सो, यहाँ पर एक इंटरनेट मार्केटिंग सर्विस भी दिख रही है, so we will put internet marketing services over here. उसके बाद हमें यहाँ नेक्स्ट करना है। तो अभी हम लोग बेसिकली अपनी जो प्रोफाइल है उसको सेटअप करें। Do you want to add a location customer can visit like a store और ऑफिस? सो अगर आप फिजिकल लोकेशन यहाँ पर एंटर करना चाहते हैं, ठीक है, जो गूगल मैप्स के ऊपर शो करेगी जब कभी भी लोग आपके बिजनेस को सर्च करेंगे, राइट, तो वो गूगल मैप के साथ शो करेगी। तो अगर आप ये चीज़ चाहते हैं then you can simply go on yes, otherwise you can put no. तो क्योंकि हमें एड्रेस मेंशन करना है इसलिए मैं इसको येस कर देता हूँ। और उसके बाद हम लोग आ जाएंगे यहाँ नेक्स्ट के ऊपर। तो आपको यहाँ पर एड्रेस जो है वो एंटर करना पड़ेगा। तो आई सेलेक्ट, मैं कुछ रैंडम सा एड्रेस यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, ओके, रातानाडा जोधपुर, राइट, और यहाँ मैं जोधपुर, बट आपको क्या करना है, यहाँ पर पूरा स्पेसिफिक एड्रेस जो है उसको एंटर करना है। And three four two double zero one pin code हो गया, और यहाँ पर हमें स्टेट सेलेक्ट करनी है, तो मैं स्टेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब जैसे मैंने यहाँ पर जो स्ट्रीट एड्रेस आपके सामने रखा हुआ है, इस तरीके से आपको स्ट्रीट एड्रेस नहीं करना, आपको पूरा जो स्पेसिफिक स्ट्रीट एड्रेस है, अगर शॉप है तो शॉप नंबर जो भी है उसका, ठीक है, अगर हाउस है तो हाउस नंबर, तो प्रॉपरली सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मेंशन करनी है, सिटी, पिन कोड और यहाँ पर आपको अपना जो स्टेट है उसको मेंशन करना है। तो ये सारी चीज़ें जितनी भी आप यहाँ पर चीज़ें देख रहे हो, चाहे वो कैटेगरी हो जो पिछले ऑप्शन में हम लोगों ने देखा, चाहे वो हमारा एड्रेस हो, गूगल my business के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। नेक्स्ट हम लोगों को नेक्स्ट करना है, राइट, तो यहाँ पर हम लोग नेक्स्ट कर देते हैं। Then is this your business, तो वो यहाँ पर कुछ बिजनेसेस जो है वो रिकमेंड कर रहा है जो गूगल my business को लगता है कि कहीं ये आपके बिजनेस तो नहीं है, ठीक है। सो यहाँ पर आप देखो सी एस टू गुरु जोधपुर दिख रहा है, and then digital marketing training course internship एक ये हमें दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ कि अगर कोई इसमें से मेरा बिजनेस है, जैसे गूगल my business सजेस्ट करा है कि हो सकता है आपका बिजनेस ऑलरेडी लिस्टेड हो।
आपने उसे पिक नहीं किया है, तो अगर आपका ये इनमें से कोई बिजनेस है तो आप इसको पिक कर सकते हैं, ठीक है, और फर्दर उसमें फिर आप चेंजेस कर सकते हैं। अगर इनमें से कोई भी बिजनेस आपका नहीं है so you can start fresh, ठीक है, नन ऑफ दीज। तो हम लोग इसी चीज़ को कंसिडर कर रहे हैं अभी कि हम क्लाइंट के लिए पहली बार बिजनेस क्रिएट करें। So I will go with none of these और उसके बाद हम लोग कर देंगे यहाँ पर नेक्स्ट, ठीक है। वेयर आर यू लोकेटेड, अब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखो हमने क्या ब्रॉड थोड़ा सा एड्रेस टाइप कर दिया था, तो जो ब्रॉड एड्रेस हम लोगों ने टाइप कर दिया था वो था हमारा रातानाडा जोधपुर। तो हमें क्या करना है, ये जो पिन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर आपको बहुत ध्यान से जो एक्यूरेट आपका एड्रेस है और उसका आइडिया आपको यहाँ पर लग जाएगा। जैसे आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा, जैसे भास्कर सर्किल है, तो अगर आपको लग रहा है कि भास्कर सर्किल के बाद यहाँ पर एक रोड है और उसके बाद यहाँ पर कौटिल्य क्लासेज हैं, यहाँ पर स्कोप कंप्यूटर्स है, तो यहाँ पर अगर हमारा ऑफिस है तो मैं यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर सकता हूँ। इस तरीके से मैं इसको ड्रॉप कर देता हूँ, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि गाइज आप लोग एग्जैक्ट जो लोकेशन है उस पर इस पिन को ड्रॉप करें, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, ठीक है। और उसके बाद हम लोग कर देते हैं यहाँ पर नेक्स्ट। तो ये जो ऑप्शन हमें यहाँ पर दिख रहा है, do you also serve customers outside this location, ये भी ऑप्शन जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। ये अलग-अलग बिजनेस टाइप के पॉइंट ऑफ व्यू से। लेट्स सपोज कि आपका कोई ट्यूशन क्लासेस है, ठीक है, और ट्यूशन क्लासेस के आपने लोकेशंस वगैरह यहाँ पर एंटर कर दी। उसके बाद आप ट्यूशन क्लासेस जो है वो आप होम ट्यूशंस के फॉर्म में भी देते हैं, यानी कि जो स्टूडेंट है उसके घर पे विजिट करके भी आप ट्यूशंस प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आपका कुछ इस टाइप का बिजनेस है, आपके बिजनेस का नेचर कुछ इस टाइप का है जहां पर आपकी जो लोकेशन, आपकी जो बिजनेस लोकेशन है उसके बियॉन्ड जाकर भी आप सर्विसेज देते हैं। बहुत सारी ऐसे होते हैं, जैसे एसी रिपेयर का हम लोग एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो एसी रिपेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर ये कोई बिजनेस है तो इसके पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कोई कस्टमर जो है वो आपकी शॉप के ऊपर एसी लेकर आ रहा है तो, तो वहां पर आप उसको रिपेयर कर देंगे। बट बहुत से केसेस ऐसे भी होते हैं जहां पर आपको क्लाइंट की लोकेशन पे या क्लाइंट की साइट पे जाके करना पड़ता है, तो वो चीज़ भी आपको डिफाइन करनी पड़ेगी कि आप कितनी लोकेशन में और किस टाइप से वहां पर जाके आप सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये एक्चुअली बिजनेस टू बिजनेस जो है डिपेंड करता है और इस बात पे डिपेंड करता है कि आपने अपने बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से कितनी फ्लेक्सिबिलिटी रख रखी और आप किन केसेस में जो बिजनेस की लोकेशंस हैं उनके ऊपर जाकर आप सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो ये वो ऑप्शन है, do you also serve customers outside this location, मतलब ये जो बिजनेस की लोकेशन आपने डिफाइन करी अगर इसके बाहर जाकर भी अगर आप अपने कस्टमर्स को सर्व करते हैं तो वो ऑप्शन आपके पास यहाँ पर है। Yes I also serve them outside my location, इसको अगर हम नेक्स्ट करेंगे यहाँ पर, अगर हम इस चीज़ से एग्री करते हैं। सो गाइज यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन होता है कि हम जो एरियाज हैं जहाँ पर भी हम सर्व करते हैं उनको हम यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, राइट। तो हम यहाँ पर वो जो एरियाज हैं उनको मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। और फर्दर हम बाद में प्रोफाइल में जाके इन एरियाज को और ज़्यादा एक्सपैंड भी कर सकते हैं, मतलब और मल्टीपल जो एरियाज हैं उनको भी हम मेंशन कर सकते हैं। एक बार मैं बैक आ जाता हूँ एंड यहाँ पर जो मैं ऑप्शन है उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, नो आई डोंट, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम लोगों ने मान लिया कि हम जो अपने कस्टमर्स को हैं वो इस स्पेसिफिक लोकेशन से हमारी शॉप या जो भी बिजनेस की लोकेशन इसके आउटसाइड हम नहीं सर्व करते हैं। वो कौन सी लोकेशन जो अभी हम लोगों ने पिन ड्रॉप करके थोड़ा सा स्पेसिफिक किया है। उसके बाद हम लोग आ जाएंगे यहाँ नेक्स्ट के ऊपर।
Okay, what contact details do you want to show to your customer, this is again a very important thing, क्योंकि ये google my business में आप देखते हो यहाँ पर शो करता है। तो अगर मैं गूगल के ऊपर आ जाऊं यहाँ पर और मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ Digital Marketing services in Jodhpur, ठीक है, अब आपको समझ में आ गया होगा कि ये हमने किस टाइप की सर्च करी है, लोकल सर्च करी है। अगर हम लोकल सर्च करेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि बड़े सारे जो लोकल लिस्टिंग्स हैं हमें दिख रही हैं। तो यहाँ पर जो फोन नंबर्स हमें दिख रहे हैं, यहाँ पर जो हमें डायरेक्शंस दिख रहे हैं, ये हमारे किस टाइप से डिफाइन होंगे, इनको भी तो हमें मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है। और एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज, जो आप यहाँ पर व्यू देख रहे हो, ठीक है, सेम व्यू हमारे मोबाइल पे नहीं होता है। मोबाइल पे गाइस क्या होता है, मोबाइल पे आपको यहाँ पर एक डायलर का लोगो दिख जाता है और नंबर के ऊपर डायरेक्ट जो है वो कस्टमर कॉल कर सकता है या प्रोस्पेक्ट जो है वो कॉल कर सकता है। तो ये थोड़ा सा लेआउट में भी फर्क होता है, राइट। सो यहाँ पर हमें कॉन्टैक्ट फोन नंबर एंटर करना है, तो let me put a contact phone number, ठीक है। अगर आपकी कोई वेबसाइट है ऑलरेडी तो वो आप यहाँ पर वेबसाइट का यूआरएल एंटर कर सकते हैं। अगर आपकी कोई वेबसाइट नहीं है, ठीक है, अभी आपको ज़रूरत नहीं है, तो आप उसको I don't need a website कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि google my business के थ्रू या गूगल की एक फ्री सर्विस भी है जहां पर आप कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन देकर एक वेबसाइट क्रिएट कर सकते हैं, तो इसका भी आपको ऑप्शन दिखता है। तो मैं यहाँ पर मार्क कर देता हूँ I don't need a website और इसके साथ गाइज मैं यहाँ पर कर देता हूँ नेक्स्ट। अब यहाँ पर हमें ऑप्शन दिख रहा है finish and manage this listing, right. तो यहाँ पर हम लोग फिनिश कर देते हैं। तो जो हम लोगों ने केस स्टार्टिंग में लिया था कि अगर हमारा कोई क्लाइंट है या हमारा ही कोई बिजनेस है तो किस तरीके से हम उसको जो है google my business के ऊपर लिस्ट करा सकते हैं। यहाँ पर जब हम बिजनेस को लिस्ट करा देंगे उसके बाद बिजनेस को हमें वेरीफाई भी करवाना पड़ता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, राइट। बिना वेरीफाई किए हुए आप बड़े सारे ऐसे फीचर्स हैं, बड़े सारे ऐसे ऑप्शंस हैं जो google my business के हैं, वो आप नहीं यूज़ कर पाएंगे, राइट। तो ये ज़रूरी है कि आप अपने बिजनेस को लिस्ट कराने के बाद वेरीफाई कराएं ताकि वो जो बिजनेस है उसकी ओनरशिप भी आपके पास ही रहे, राइट। तो यहाँ पर आप कर सकते हैं कि पोस्ट कार्ड बाय मेल, जो भी आपने वहाँ पर एड्रेस दिया हुआ है वहाँ पर एक फिजिकल लेटर आ जाएगा, वहाँ पर एक पिन नंबर्स होंगे जिनको आपको वापस अपनी प्रोफाइल में जाके एंटर करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर पोस्ट कार्ड बाय मेल आएगा आपके पास और किस नाम से आपको रिसीव करवाना है उस पोस्ट कार्ड को, वो नाम आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। दूसरे भी तरीके हैं यहाँ पर, ठीक है, वेरीफाई लेटर का जैसे आ, हमें ऑप्शन दिख रहा है वो भी है। सो गाइज मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आप इग्नोर ना करें कि आप सोचें कि ठीक है इसको हम छोड़ देते हैं, ऐसे ही हम google my business की लिस्टिंग को यूज़ करते हैं, तो ये बिल्कुल ना करें, इसको वेरीफाई ज़रूर करें। कॉन्टैक्ट नेम यहाँ पर एंटर कर दें और यहाँ पर जो आपने एड्रेस लिखा हुआ है इसके ऊपर आ जाएगा ये। तो इसीलिए मैंने आपको जो पिछले जब हम लोग एड्रेस एंटर कर रहे थे मैंने आपको सजेस्ट किया था बहुत ध्यान से हमें एड्रेस एंटर करना है, तो वो सारा इन्हीं सारी चीज़ों के लिए होता है। तो हमें यहाँ पर गाइस क्या करना है, अपना कॉन्टैक्ट नेम या अगर हम क्लाइंट के लिए कर रहे हैं तो उसके एड्रेस पे कौन सा पर्सन रहता है वहां पर जो इसको रिसीव कर सकता है, उसका नेम हमें यहाँ पर मेंशन करना होगा। तो अभी के लिए हम लोग मान के चलते हैं कि हम लोग प्रैक्टिस करें, तो अभी के लिए मान के चलते हैं कि हम इसे लेटर पे सेट कर देते हैं एक बार के लिए, ठीक है।
और यहाँ पर हमें एक और ऑप्शन दिखता है, ये ऐड योर सर्विसेज है। तो जो हमने इंटरनेट मार्केटिंग सर्विसेज वहाँ एंटर करी थी उससे रिलेटेड हमें यहाँ पर सर्विसेज दिखाई देंगी, और अगर हम कोई अपनी कस्टम सर्विस क्रिएट करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। तो एफिलिएट मार्केटिंग और Digital Marketing, ठीक है, और भी हम अपनी कस्टम क्रिएट करना चाहें तो हम भी कर सकते हैं। Online marketing, okay, online marketing हम इसको भी कर सकते हैं यहाँ पर, ओके, ऑनलाइन मार्केटिंग एंड और भी हम जो भी करना चाहते हैं वो हम यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ऑनलाइन मार्केटिंग हो गई। और अगर हम यहाँ पर लेट्स से लीड जनरेशन भी करना चाहते हैं, लीड जनरेशन हम लोग कर सकते हैं। यहाँ पर सर्च इंजन optimization करना चाहते हैं तो वो भी हम कर सकते हैं। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको यहीं पे बता दूं, कैटेगरी और सर्विस में फ़र्क होता है, ठीक है। जो बिजनेस की कैटेगरी देख रहे थे आप, वो ओवरऑल बिजनेस को बताता है। सर्विसेज आप उस बिजनेस के अंदर कौन सी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, ये चीज़ें हम लोग बाद में भी कर सकते हैं, ठीक है। ये जो सर्विसेज का ऑप्शन हमें दिख रहा है इसे हम बाद में भी रिमूव या जो है ऐड कर सकते हैं further. So guys for now हम लोग क्या करते हैं, इसके ऊपर हम लोग कर देते हैं सेव, राइट। और जैसे हम लोग सेव करेंगे, ये हमारी जो लिस्टिंग है ये अब ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। ये जो बिजनेस आवर्स वगैरह है, मतलब किन आवर्स में हम ऑपरेट करते हैं, बिजनेस का डिस्क्रिप्शन क्या है, ये मैं फिलहाल के लिए अभी आपके सामने इन सारी चीज़ों को मैं स्किप कर दे रहा हूँ। स्किप करने का मतलब ये नहीं कि मुझे इन चीज़ों को भरना नहीं है, फिल नहीं करना, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं, ये नहीं है। स्किप मैंने इसलिए किया ताकि मैं आपको एक बार google my business का डैशबोर्ड दिखा सकूं। उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ कंटिन्यू के ऊपर करना है। हेयर इट इज गाइस. अब आपको ये जो आपका google my business का डैशबोर्ड है ये आपको कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं वेरिफिकेशन नीडेड हमें दिख रहा है। और जैसे ही आप वेरीफाई नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे, वापस आपके सामने वही सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, ठीक है। तो मैं कर देता हूँ इसको, जैसे ये वेरीफाई नाउ कर रहा है तो ये नन ऑफ दीज है, ठीक है। और इसको हम लोग कर देते हैं यहाँ पर कंफर्म, राइट। और यहाँ पर आप देख रहे हो ऑप्शन आपको दिख रहा है, वापस आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखने लगा, ठीक है। तो ये हमें करना पड़ेगा, ठीक है। हम लोगों ने पिछले वाले जो हम लोगों ने केस लिया था वहाँ पर हम लोगों ने इसको स्किप कर दिया था। मैं एक बार फिर से वापस आ जाता हूँ। तो ये हमारा google my business का डैशबोर्ड है। जितने भी चेंजेस अब हमें फर्दर करने हैं वो सारे यहाँ पर करने हैं। जितने भी हमें optimization की टैक्टिक्स, ट्रिक्स जो भी लगानी है, जो भी इंफॉर्मेशन यहाँ optimization के पॉइंट ऑफ व्यू से फिल करनी है, वो सारी गाइस हमें यहीं पर करनी है। तो एक एक चीज़ को हम लोग बहुत ही डिटेल में समझने वाले हैं, ठीक है, कि एक बार हमारी जब लिस्टिंग बन गई, अब हमारे लिए कौन-कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं, यहाँ पर कौन-कौन से ऐसे ऑप्शंस हैं जिनको हमें फिल करना है, कौन-कौन से ऐसे ऑप्शंस हैं जो optimization के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जिनको हम इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि आपकी जो ये google my business की लिस्टिंग की रैंकिंग है ये इस बात पे डिपेंड करती है कि आप यहाँ पर चीज़ों को किस तरीके से मैनेज करें। और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं, बट स्टार्टिंग तो हम इसी तरीके से करते हैं ना कि सबसे पहले जब हम अपनी लिस्टिंग बना लेते हैं तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो यही होती है कि हमारी यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है वो कंप्लीट फिल हो, और यहाँ पर जो हमारे पास ऑप्शंस हैं वो सारे हम प्रॉपरली जो गाइडलाइंस हैं या जो तरीका है, ठीक है, ऑप्टिमाइज्ड जो वे है उसके हिसाब से हम फिल कर सके। सो नेक्स्ट वीडियो से हम लोग इन सारी चीज़ों को कवर करने की कोशिश करेंगे। इस स्पेसिफिक वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.